नम्हा स्री वर्ध मानाये निरिधूत कलिलात्मने शालो का नाम त्रिलो का नाम यदि बेद्ध्या दल पनाये ते रत्ने कंड़क स्राप का चार परमांगलिक गिरन्थे आचार शमंतवर स्वामी द्वारा यहें लिखा गया है दूसरी तीसरी सताद्धी में और इसमें सम्यक दर्शन, सम्यक ज्यान, सम्यक चारित्र, सलेखना, स्रापक के ग्यारह पदों की चर्चा की गई है पहले अधिकार में सम्यक दर्शन और उसके महत्तो को बताया जा रहा था अभी हम लोग उने 41 नमबर का इस लोग देखा था जिसमें कहा गया था कि सम्यक दर्शन के प्रभाव से जीव जो है धर्म चक्र को धान करने वाला राजेंद्र चक्र और नरेंद्र चक्र ऐसे चक्रों को धान करने वाला जीव बनता है मतलब कि वो इंद्रों में भी स्रेष्ट पदों को धान करता है मनुस्यों में भी स्रेष्ट मनुस्य चक्वर्तियादी पत को भी प्राप्त कर सकता है और वह धर्म में तीथंकर पत को भी प्राप्त करता है वो सम्यक दर्शन का प्रभाव होता है सम्यक दर्शन का मतलब यही है कि वस्तु स्वरूप का निरने करना वस्तु का तो निर्णे है है तो हमारी मानता में निर्णे नहीं है हमारी मानता में उसके प्रती जो है गलत धारने वेठी हुई है उसको ठीक करना उसका नाम है समयक दर्शन सच्चे परमात्मा को सच्चे परमात्मा के रूप मानना सच्चे गुरू को सच्चे गुरू के रूप में मानना, सच्चे साफर को साफर के रूप में मानना, जो ही जगत में जव जैसा पदार्थ है, उस पदार्थ को उसी स्वरूप मानना, यह समय दर्शन है, जजीब चेतन है तो उसको चेतनी शिकार करना, जड़ अचेतन है तो उसको अचेतन मानना तो ऐसा भेद रखना संसार को किसने बनाया है हमारी मानता है किसी भगवाल ने बनाया किसी इसने बनाया तो ये मानता भी गलत है छे द्रव्यों के सम्हों को संसार कहते हैं पुद्गल, धर्म, अधर्म, अकास, काल, जीव ये छे द्रव होती हैं और इन छे द्रव्यों के शंगों को शंशार कहते हैं और ये छे द्रव कैसी हैं अनादी से हैं और अनंत काल तक रहेंगी किसी ने बनाया नहीं और कोई ने किसी इसको बिटाया नहीं मेरी आत्म कुछ ने बनाया आपकी आत्मा को कुछ ने बनाया किसी ने बनाया हो तो बताओ किसी की क्रपा से बंदी हो कभी किसी के दया से बन गई हो किसी के क्रोध से मिट जाए नश्ठ हो जाए ऐसा भी नहीं है अहेतुक है अकारण है कोई कारण से पैदा नहीं हुई है कोई हेतु से पैदा नहीं होई है जो चीज किसी कारण से पैदा होती है तो किसी कारण से नश्ठ भी हो जाती है छै भी हो जाती है ठीक है आप किसी कारण से बनी तो किसी कारण से नश्ठ भी हो जाएगी किसी निमस से पैदा होई तो किसी निमस से समाप्त भी हो जाएगी लेकिन आत्मा किसी निमस से पैदा नहीं होई इसलिए किसी निमस से मिटेगी भी नहीं ऐसे ही परमाणों एक भी परमाणों किसी निमस से पैदा नहीं हुआ बना नहीं तो किसी निमस से मिटेगा भी नहीं तो संसार में जो भी द्रब हैं जो भी संसार जो है किसी ने बनाया नहीं है ना ही कोई इसको मिटा सकता है ना ही इसको कोई अच्छा करने वाला है यह सोमे भी संचालित हैं कि यंद्हीं अप्रियों में तो आपको पढ़ा रहा हूं टो पढ़ाने में निमित हो पर आपको ग्यान की शक्ति आपके पास है समगने की शक्ति आपके पास एक पने इसा है आप अपने ही न से न दो हो जानने कि जुक्ति उपादान सकती है शक्ति है आपकी सक्ति हैं जैसे कि एक टीचर को सिक्षक बच्चों को स्कूल में पड़ता है तो किसी के 100 नमबर आते हैं, किसी के 80 आते हैं, 70 आते हैं, कोई खेल भी हो जाता है तो टीचर ने तो सबको एक साथ पढ़ाया, निमित तो एक सथा पढ़ाने का लेकिन सबकी अपनी योगता, समझने की शक्ति, जान की शक्ति, सबकी भिन भी निती, अलग-अलग थी तो जिसके कारण उनका रिजल्टी भी क्या हुआ, अलग-अलग आए, यदि गुरु ज्ञान दे सकते थे, सबको ज्ञान एक साथ मिलना चाहिए था, सबको ही नॉलेज एक साथ मिलना चाहिए था, तो इसका मतलब है, गुरु सबको एक साथ ज्ञान दे दे सकते, सब अप पढ़ाया, मैंने तुमें लिखाया, मैंने तुमें ये किया, मैंने तुमें ग्ञान दिया. ये तु वेर्थ की बाते हो गई ना. जो बच्चा पास हुआ है, वो टीचर के गुरुगान गायेगा कि नी गायेगा? महाराज जी आपको क्या बताएं हमारे जो मास्टर साथ इतना पढ़ियां पढ़ाते हैं गजब का और आज जो भी मैं हूँ उनकी किरपासे हूँ उनने नहीं पढ़ाया होता धन से तो मैं आज प्रकुर टॉपर नहीं बनता हूँ आज तो प्रसंसा पुराण वो बच्चा जो पास हुआ है वो टीचर का प्रसंसा पुराण लेखेगा आजैंजा जो क्रेल उप क्या बढ़ान किसका है किस्का लगेगा उप्सिका हमने तो ऐसे साब देखे हैं एक नंबर का वंगेgartेफ हूँ एक नंबर का यह कुछ पढ़ाने नहीं आता चाइंप स्करने नहीं आता तो प्रसंस करने वाला करने उनकी प्रशसा儿 कल रहे है落Uncus नहीं आब पिचर की क्या गलती बताओ कि की है कि अगती नीमित फेसे था लिए की दोनों के लिए निमित था अभी हम प्रवचन कर रहे हम आप के लिए निमित है ऐसा हो सकता है किसी की मन में आ जाय कि नाई और एक कन बन रहा होगा, नहीं मैं तो गुष नहीं करूँगा, मुझे समझने आगा प्रकुष नहीं करूँगा, तो मैं जबर जस्ती कोई चीज का परिणमन नहीं करा सकता हूं, इस बात को हमें ध्यान में रखना है, इसलिए हम अपना अहंकार क्यों करेंगे? ये ये चीज़ समझाना चाह रहे हैं, कि मैं जगत नहीं बना सकता, जगत का संचालन नहीं कर सकता, मैं परिवार का संचालन नहीं कर सकता, यदि ये भाव आते हैं, तो ये मेरे अहंकार के भाव आते हैं, ये मेरे मिथ्या भाव हैं, और इस भाव को धनकरने वाला मिथ्या होता है उसका अहंकार में घुमता रहता है कि मैं कुछ कर सकता हूं मैं कुछ कर सकता हूं मैंने बहुत कुछ किया मैंने यसा किया मैंने वैसा किया भाई तुने कुछ कुछ होता नहीं है निमित कुछ करता नहीं है थीक है ना निमित कुछ करता नहीं है और निमित के बेना कुछ यह सिध्धान तो निमित कुछ करता नहीं है क्योंकि निमित किसी में अपनी शक्ति नहीं डालता किशान बीज को फसल रूप करने के लिए निमित है ठीक है ना उसके निमित से वह फसल उग जाती है तो एक द्रश्टी से निमित कुछ करता है दूसरी द्रश्टी से निमित कुछ करता नहीं है क्यों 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 कि वो किसान उस बीज की अंदर जाके बीज को बड़ा नहीं कर सकता है उस बीज में सोयम ही शक्ति है प्रणमन होने की अंकुरत होने की पुस्पित होने की फलित होने की उसमें ही शक्ति है बीज के अंदर किसान जा सकता है क्या बोलो नहीं जा सकता ना तो तो निमित कुछ नहीं करता है कैंनी करता है तो निश्चे से निमित करता है कि ज़ो योगता उसने मिट्टी में डाला पानी डाला खाद दी बाहरी जो निमित में लाए ठीक है ना तो उससे क्या हो गया वो अंकरत हो अच्छा एक काम करें किसान की बीज की स्थान पर क्यों पत्थर डाल दे और फसल हो जाए पत्थरों को डाल दे ठीटों में और फसल बन जाएं तो निमित के कुछ किया क्या कर पाये अब फैने मित डाल रहा वो खाद भी डाल रहा हैं सब कुछ डाल जाल रहा है फसल बना के दिखा दे तो नहीं होगी क्योंकि उसमें उसमें योकता नहीं शक्ति नहीं यह सारी चीजों को समझना है कि हम संसार में निमित भी बनते हैं और निमित नहीं भी बनते हैं हम किसी का परिणमन नहीं करा सकते हम किसी में चेंजिंग नहीं ला सकते जब तक सामने वाले में चेंजिंग होने की शक्ति नहीं हो बदलने की शक्ति नहीं हो तक तक हम उसको बदल और उसमें शक्ति थी बदलने की तो हम निमित मिले तो हम अहंकार क्यों करें कि देखो मैंने बदल दिया मैंने होता तो तेरा क्या होता मैंने होता तो पढ़ने पाता तो बढ़ने पाता तो लिखने पाता तो काम करने पाता यह सब चीजों को थोड़ना है उसी को किरें यहां पर यह सम्मेक दश्टी जीव है वो किसी प्रकार का अहंकार नहीं करता है और नाहे कोई इस प्रकार की बात रखता है वह कहता है सेंसार में सब पदर प्रण्णमन सील हैं प्रण्णमन हो रहे हैं तो इस बात को स्विकार करना सम्मधर्शन है क्या है तो हमारे उपर एक सौतंता आ जाती है कि हर चीश सौतंत्र है क्या है मैं भी सोतंत्र हूँ तुम भी सोतंत्र हो फ्रग्रती का एक एक परमानू क्या है सोतंत्र है किसी की क्रपा और किसी के आसरवास से वो नहीं चल रहा है ये जैन धरम का शिधानत है ये महावीर का शिधानत है महावीर कहते हैं प्रतेक पदार्थ प्रिणमन सील है उसमें generate, operate, destroy जो भी होना है वो अपने आप होगा उत्पाद वय ध्रॉब यह अपने आप होगा है यह बस्तू की विवस्था है बनना, बिगड़ना और बने रहना यह बस्तू की विवस्था है बनना, बिगड़ना और बने रहना यह बस्तू की विवस्था है बनना एक परियाय चेंज हो गई उस चेंज का नई बस्तू चेंज आई तो बनना हो गया फुर्मा को मिट was therey बने रहे तो बने रहना भी अम इसको हुआ रहे कि कमें दाइडाप्र के रहे हुआ अब खुद जला दिए है थो क्या बन जाएगा राफ बनना ऑगा ये इसका लेकिन यह अचेतन अभी है और राक बनने के बाद भी क्या है अचेतन है तो बने रहना बस्तू का भी रहना है बस्तू का मिटी बस तो मिटी क्या अभी अचेतन है राक बनने के बाद भी अचेतन पने का तो नास नहीं हुआ ना बताव हुआ कि जड़पना है उसका नास हुआ क्या उसका नास नहीं हुआ इसकी परियाय चेंज अवस्था चेंज हुए इसकी दसा हुए है कि दसा चेंज हुए है ना कि बस्तुर चेंज हुए यह अभी अचेतन है बाद में भी राक मिट्टी बनन जाए तब भी क्या है जितनी परियायों में जाता जाएंगी अनन्त प्रियाय cru recording चलता रहेगा के और यह अनादी से से चल रहा हैज इस्से कोई रोग हाधी जैसा जैसा संयोग मिलेगा वैसे वैसे वह बनते विगड़ते रहेंगे कि पर बस्तू सदा बने रहेगी बसुख है जैसे आत्मापन हैं अभी अपन मनुस्स है और अभी च्होड देव एक नहीं पर हाए बन गए बनगे मनुस कर रहे खेजी। मेरा चेत्नर सबस्षार में नस्दस नहीं होगा सब व्या सबुदर है या कि जो नस्द नहीं हो रहा है वह जो है उसी कि स्जेश जैर शीने बना बनाया नहीं है और ना ही कोई मूल से उसे नस्ट कर सकताया तो किसम यहीं बातа प्रसंशार कित Approve संसार बनाया थो संसार किस ने बिगाड़ा से बोलो कि यह थी भगवान ने संसार बनाया औह स्था करेगा कोई मिटायेगा और ऐसाמה सर्दों यह कुछ यद्यम ROS का नहीं है मेरे जैनीजम कहता है सबकुछ यथाबत है आपनी किसी की निमेस से सईओक से कुछ नकुछ परिबर्तन होता रहेगा लेकिन कोई चीज को बनाना मुल रूप से और मुल रूप से इसका नस्ट करना संभव बिलकुल भी नहीं है ऐसा जो स्रद्धान है इसका नाम सम्मिक दर्शन है लोग डरे हुए हैं लोग भैवेद हैं यह समी किया ऐसा हो जाएगा ऐसा नहीं किया तो वैसा हो जाएगा कोई उपर से पर्शानी आ जाएगी दुख हो जाएगा अरे ऐसा कुछ नहीं होता है ऐसे कौन कर देगा कुछ भी ऐसे कुछ होने वाला है विलकुल भी नहीं होने वाला है वह आपने जैसे भाव परिणाम किये वैसे करम की रह जाएगी उससे होगा और लेकिन और किस्तमारा कुछ करेगा ऐसा आप निर्वह हो जाओ कि हुज वंद भैसे आ रहे हो आम्यों चुछ विद्धिया बिद्धि हो जाएगा मेरे पुर्षार्थ नहीं करने से अथ्वा मेरे भाग से मैंने जब पीछ पीछे किया होगा उसके अनुसार होगा लेकिन भगवान मेरा काम ना बनाएंगे ना बिगाड़ेंगे पर हम भगवान के पास क्यों आएं फिस हैं इसलिए थोड़ी आते हम तो अपनी भटकन समाथ करने आते हैं शांतती की मार्ग में चले हो बीतराग मार्ग में चले हो ऐसे मैं भी शांती के मार्ग में चलूँ आपको देखके मैं भी ध्यान करूँ आपको देखके मैं भी राग देश समाप्त करूँ आपको देखके मैं भी सांती मेरे अंदर आजाए आप सांती नहीं दोगी आपको देखके मेरे में शान्ति आजाए वी तराकता आ जाए इसलिए है प्रभू मैंने आपको यह इस्थापित किया है अपने आत्म कल्यान के लिए भवतिक पदार्थों को पाने के लिए निए वो पुर्शार्थ का काम है, वो तो मेरे भावा काम है, मैं अच्छा भाव बनाओंगा, मुझे अच्छा मिलेगा, मैं बुरे भाव बनाओंगा, मुझे संसार बुरा मिलेगा, अच्छे संसकार, अच्छे संसार का जनम देते हैं, आप अच्छे संसकार रखो तो आपके आसपस संसार कैसा मिलेगा आपको अच्छा मिलेगा बुरे संसकार रखोगे तो आपका संसार कैसा रहगा टो आपके हात में इस Baiwaan का क्या लेना देना है किसे और की क्या व dolce सकता है हम प्रभु गुरू के पास आएं तो सिर्फ और सिर्फ अपने आत्म कल्यान की उतिक झाल झाल